हेलो गाइस तो फाइनली अपना बी आर रैंक का न्यू रैंक सीज़न SEASON 42 आ चुका है। एंड इस सीज़न में आप लोग को SOLO RANK PUSH करने के लिए एक ऐसा कैरेक्टर कॉम्बिनेशन बताऊँगा ना, जिसके अंदर आप लोग 500 से भी ज़्यादा HP लेके खेल पाओगे। लिटरली 200 HP पॉइंट के साथ साथ देख सकते हो यहाँ पे 200 सील्ड पॉइंट और यहाँ तक कि भाई 200 ईपी पॉइंट लेके खेल पाओगे, जिससे आपको बीआर के अंदर ना कोई भी बंदा मारने के बारे में सोच भी नहीं सकता है। सो हेलो गाइस तो कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back in my new video तो आज का कैरेक्टर कॉम्बिनेशन गाइस सोलो के ऊपर होने वाला है। एंड ये वाला कैरेक्टर स्किल लगा के अगर आप लोग सोलो के अंदर RANK PUSH करोगे ना, भाई ये सीज़न आपको ग्रैंड मास्टर जाने से कोई भी नहीं रोक सकता। तो वीडियो को ना पूरा एंड तक देखना, मैं ना ए टू जेड सारी चीज़ें डिटेल में बताऊँगा कि कैसे आप लोग गाइस 200 ईपी पॉइंट 200 सील्ड पॉइंट मतलब और उसके बाद गाइस 150 प्रोटेक्शन पॉइंट मतलब बोले ना एकदम पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ HP लेके खेल पाओगे, जिससे आपको ना कोई भी बंदा मारने के बारे में तो लिटरली सोच भी नहीं सकता है। तो वीडियो को ना पूरा एंड तक देखना, मैं सभी की सभी चीज़ें ए टू जेड एक एक चीज़ें आप लोग को डिटेल में अच्छे से एक्सप्लेन करके समझाऊँगा, ठीक है? तो चलो यार, सबसे पहले बात करते हैं अपन लोग लैंडिंग की। तो देखो लैंडिंग कहीं भी आप लोग करो गाइस, ठीक है? आप लोग अपना अकॉर्डिंग देख के करो, जहाँ पे आप लोग का किल निकल पाए। सोलो के अंदर स्टार्टिंग में किल मैटर करता है गाइस, क्योंकि अगर आप लोग का एक दो किल निकल गया तो भाई एक बार तो आप लोग को रिवाइवल का चांस मिलेगा ना, तो एक बार आप लोग रिवाइव होके उतरने वाले हो, सो that आप लोग को गाइस एक बार किल निकाल लेना, एक दो तीन जितना भी निकाल पाओ, ठीक है? फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो ये ध्यान में रखो। अब जैसे उतरते ही मेरे को यहाँ पे एम फोर ए वन मिल गया है, तो मैं ट्राई का कर, मैं मतलब गाइस अभी ट्राई करूँगा स्टार्टिंग में किल निकालने का एक आध, ठीक है? Let's see, चलो यहाँ पे मेरे को ना ये वाला लॉन्चर भी मिल गया, तो देखते हैं अपन लोग किल निकाल पाते हैं। और वीडियो को पूरा एंड तक देखना गाइस, क्योंकि अभी मैं आप लोग को बताऊँगा कौन से वेपन्स यूज करने हैं गाइस, ठीक है, और कौन से वेपन्स नहीं यूज करने हैं, जिससे आप लोग गाइस वेपन्स ग्लोरी में भी पूरे इंडिया के अंदर टॉप कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि अभी अभी सीजन आया है तो भाई अभी फिर से वेपन्स ग्लोरी सारे के सारे रीसेट हो जाएँगे गाइस, और फिर से आप लोग वेपन्स ग्लोरी के अंदर भी टॉप में जा सकते हो। तो वेट तक वेट करो गाइस, और सारी चीजें मैं आप लोग को बताऊँगा। चलो सबसे पहले ना मैं आप लोग को बताता हूँ कि स्टार्टिंग में आप लोग को किल निकालनी है। तो कॉइन के बगल, ये देखो एक बंदा इसका हेडशॉट के साथ कमाम, काम तमाम। तो देखो कॉइन के बगल में एक हार्ट चल रहा है, तो जब तक ये हार्ट चलता है तब तक मैं फाइट ले सकता हूँ। अगर मैं मरूँगा तो गाइस अपन लोगों को रिवाइवल का चांस एक बार मिलेगा, ठीक है। सो let's see guys, चलो इस बंदे को तो लूट लिया यहाँ पे, और क्या क्या है गाइस, मतलब स्टार्टिंग में मेन चीज अपन लोगों का यही है, ठीक है, कि भाई किल निकालना है। चलो यहाँ पे गाइस एक एक्स्ट्रा स्किल मिल गया अपन लोगों को, और सामने से फायर आया गाइस, सामने की तरफ बंदा, ये रहा बंदा, बंदे का काम तमाम। चलो दो के लिए यहाँ पे हो गया। तो चलो गाइस मैं आप लोग को ना बिना लेट किए बताता हूँ स्टार्टिंग का। तो ये देखो अब यहाँ पे गाइस अगर आप लोग ध्यान से देखो तो ये हार्ट खत्म होने वाला है, ठीक है। तो अब मेरे को फाइट अवॉइड करना चाहिए। तो आप में से गाइस जितने भी बंदे देख रहे हो भाई, मैं तो बोलूंगा फाइट अवॉइड ही करो। मैं थोड़ा सा फाइट ले लेता हूँ गाइस, बंदे बंदे को मार के दिखाता हूँ आप लोग को कैरेक्टर स्किल के बारे में। ये देखो भाई कैरेक्टर स्किल ऑन किया, लिटरली मेरा कितना HP कटा गाइस, देखो थोड़ा सा भी HP नहीं कटा, इस बंदे ने इतना मारा और मेरा कैरेक्टर स्किल रीसेट भी हो गया। मतलब यहाँ पे देखो जो मेरा कैरेक्टर स्किल था ना गाइस, उसका HP घटने की बजाय देखो कितना सारा एपी सील्ड पॉइंट फिर से बन गया। तो भाई मतलब लिटरली ये वाला कैरेक्टर स्किल तो अमेजिंग है। बस आप लोग देखते जाओ ना, मैं आप लोग को बताता हूँ कि किधर किधर से आप लोग को कितना पॉइंट मिलेगा, ठीक है। लिटरली पेट का भी स्किल बताऊँगा, ठीक है, कि कौन सा पेट आप लोग को यूज करना है, ठीक है। तो चलो यार, बिना लेट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले ना मैं आप लोग को बताता हूँ कि क्या कैरेक्टर्स की लेके खेलना है। सबसे पहले गाइस आप लोग को लेना है एंटोनियो कैरेक्टर, क्योंकि एंटोनियो से आप लोग को 50 HP का सील्ड पॉइंट मिलेगा गाइस, ठीक है। सबसे पहले तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आप लोग को ये लेना है, एंटोनियो मस्त कैरेक्टर है गाइस, तो सबसे पहले तो यही यूज करना है, ठीक है। एक तो ये हो गया, इधर पे एक चिरकुट है, ये देखो कैरेक्टर स्किल ऑन किया भाई, ले मार ले भाई, डेढ़ सौ HP का, ढाई सौ HP का सील्ड पॉइंट है, कहाँ से मारेगा ये चिरकुट मुझे। तो देखो सबसे पहले तो ये एंटोनियो यूज करना है, पहली बात ये। दूसरी बात गाइस, दूसरी सेकंड में आप लोग को 50 HP का सील्ड पॉइंट मिल गया, उसके बाद आप लोग को यूज करना है लिक्विटा कैरेक्टर। तो जैसे ही लिक्विटा कैरेक्टर यूज करोगे आप लोग को 50 HP का और सील्ड पॉइंट मिलेगा, ठीक है। मतलब 25 HP का आएगा इस एक सील्ड पॉइंट मिलेगा एक किल पे, फिर 25 HP का एक दूसरे किल पे। तो यहाँ पे अपन लोगों का चार किल हो गया, तो भाई 50 HP का उधर से सील्ड पॉइंट, तो कितना हो गया total guys hundred shield point, ठीक है। उसके बाद आप लोग को यूज करना है गाइस शानी कैरेक्टर। तो सानी कैरेक्टर जब आप लोग यूज करोगे, तो जब आप लोग एक्स्ट्रा कैरेक्टर्स मतलब एक्टिव कैरेक्टर्स के लिए यूज करोगे ना एक्टिव वाला, तो आप लोग के साथ क्या होगा गाइस कि आप लोग को जो है सानी कैरेक्टर से आप लोग को 50 HP का और सील पॉइंट मिल जाएगा। तो कोई भी एक्टिव कैरेक्टर्स के लिए आप लोग यूज करो गाइस, ठीक है, उसमें से सानी कैरेक्टर एक्टिवेट हो जाएगा और 50 HP का सील्ड पॉइंट हो गया, तो कितना हो गया टोटल डेढ़ सौ एचपी। और उसके बाद आप लोग को गाइस यूज करना है जैन कैरेक्टर, ठीक है। अब जैन कैरेक्टर का एबिलिटी के बारे में मुझे ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है, बस आप लोग ये समझ लो कि जैन कैरेक्टर जैसे यूज करोगे ना आप लोग को 15 सेकंड के लिए गाइस फिर से आप लोग को 15 HP का मिल जाएगा, मतलब 50 बोल रहा हूँ, 50 HP का सील्ड पॉइंट। तो टोटल आप लोग को मिलेगा गाइस कितना सील्ड पॉइंट हो गया, 200 का सील्ड पॉइंट, ठीक है। 200 का सील्ड पॉइंट आप लोग को हो गया भाई, इतना ज्यादा सील्ड पॉइंट मिलेगा आप लोग को। तो सोचो 200 आप लोग का क्या हो गया गाइस ईपी, ठीक है, ईपी तो आप लोग का 200 रहेगा। उसके बाद आप लोग का हो गया गाइस 200 एचपी, और उसके बाद हो गया आप लोग का 200 सील्ड पॉइंट, मतलब टोटल 600 गाइस। अब सोचो आप लोग इतना ज्यादा एचपी, ईपी और सील्ड पॉइंट लेके खेलोगे तो कोई बंदा आपको मार सकता है क्या गाइस बताओ भाई। लिटरली यहाँ पे देखो कितना ज्यादा सील्ड पॉइंट है, कितना ज्यादा ईपी है, कितना ज्यादा एचपी है, मतलब कोई बंदा क्या गाइस दो तीन बंदे भी आपके एक साथ रस कर देंगे ना फिर भी नहीं मार पाएँगे, इतना खतरनाक कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है ये वाला। भाई इसके साथ गाइस मैं आप लोग को कुछ कुछ और चीजें भी बताने वाला हूँ, ठीक है, जो कि इंपॉर्टेंट है गाइस बहुत ही ज्यादा। तो सोलो जब भी खेलते हो गाइस आप लोग को देख के लैंडिंग करना है, ठीक है। और उसके बाद गाइस मैं बोलूंगा स्टार्टिंग में जब वो हार्ट खत्म हो जाएगा गाइस तो सर्वाइव करो, उसके बाद एंड में फाइट लो ताकि आप लोग का प्लस निकले और आप लोग इजी पीजी गाइस अपना रैंक हेरोइक मास्टर या फिर ग्रैंड मास्टर कहीं पे भी लेके जा सको, क्योंकि अभी के टाइम पे RANK PUSH करना गाइस बहुत ही ज्यादा ईजी हो गया है, कोई भी बंदा आसानी से अपना रैंक गाइस हेरोइक मास्टर या फिर ग्रैंड मास्टर लेके जा सकता है, ठीक है। पहली बात तो ये हो गई गाइस। अब मैं आप लोग को एक और बात बताता हूँ, ठीक है। देखो सबसे ज्यादा ये मेन इंपॉर्टेंट बात है गाइस, ठीक है, आप लोग थोड़ा सा ये ध्यान में रखना। चलो मैं आप लोग को बताता हूँ वो क्या चीज है और क्या बात है, ठीक है। तो ये तो हो गया गाइस कैरेक्टर स्किल्स के बारे में, ठीक है। अब बात करते हैं अपन लोग गन्स के बारे में। तो गन्स जब भी आप लोग सोलो के अंदर RANK PUSH करो ना गाइस, गन्स देख के लो कि कौन से गन से खेलना है, कौन से गन से नहीं खेलना है। मैं हमेशा आप लोग को बताऊँगा कि गाइस आप लोग ऐसे गन से खेलो ना जिससे आप लोग एक ही गन से खेलो। रुको मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करके समझाता हूँ। तो देखो गाइस गन्स के बारे में मेरा कहने का मतलब है, जो भी अगर आप लोग लॉन्ग रेंज की देखो, अगर आपके पास गन्स स्किन है तब तो भाई M P forty, M four A one guys, ठीक है, और भाई ए के स्कार, ये सारे बेस्ट वेपन्स है गाइस, ठीक है। बट अगर आपके पास गन्स स्किन नहीं है तो बैरल वगैरह ये सारी चीजें मत चलाओ। तब मैं आपको बताता हूँ, शॉर्ट रेंज में आप लोग को बीजोन चलाना है जिस भी बंदे के पास गन स्किन नहीं है, ठीक है। और अगर आप लोग शॉर्ट गन चलाना चाहते हो तो भाई आप लोग चलाओ ट्रॉगन, ट्रॉगन चलाओ, मैक्स सेवन चलाओ, ये सारे बेस्ट गन है गाइस, ठीक है। एम टेन भी नहीं चलाओ, अगर ट्रिपल चिप एम टेन है तब चलाओ, अगर आपके पास गन स्किन नहीं है। और गन स्किन है तो भाई आपका मर्जी गाइस, जो भी गन चलाओ, आप पैसे वाले हो तो भाई <laughs> पैसे वाले का मतलब नहीं है गाइस, यहाँ पे गन स्किन अच्छा होता है, ठीक है। उसके बाद गाइस शॉर्ट रेंज तो बता दिया, ये देखो भाई बंदे को मार दिया कितना ज्यादा, और अपना सील्ड पॉइंट देखो फिर से गाइस यहाँ पे चालू भी नहीं किया। और मैं आपको बता देता हूँ, एक तो ये हो गया, और उसके बाद गाइस आप लोग को एक और इसमें यूज करना है, लॉन्ग रेंज में कौन सा गन यूज करना है मैं वो बता देता हूँ, ठीक है। अब लॉन्ग रेंज में गाइस आप लोग अगर आपके पास गन स्किन नहीं है ना तो वुड पिकर वगैरह यूज करो गाइस, ठीक है। वुड पिकर वगैरह, ए सी एट्टी वगैरह और S K S, S V D Y, ये सारे वेपन्स गाइस बेस्ट वेपन है, ठीक है। ए डब्ल्यू एम यूज करो भाई, कोई दिक्कत नहीं है। A W M gun skin रहेगा फिर भी डेढ़ सौ का पड़ेगा, और नहीं भी रहेगा फिर भी डेढ़ सौ का ही डैमेज पड़ेगा। तो ये बेस्ट वेपन है गाइस, ठीक है। अब चलो मैं आप लोग को कुछ कुछ और चीजें बता देता हूँ गाइस। ये सारी चीजें तो हो गई गाइस गेम के बारे में, गन स्किन के बारे में, ठीक है। और आप लोगों को गाइस मतलब सुबह के टाइम पे अगर गेम खेलोगे ना तो भाई उतना ज्यादा हार्ड लॉबी नहीं आएगा। अब चलो ना मैं एक बार आप लोग को प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूँ गाइस। आप लोग बोलोगे सकुरा भाई आप तो उतना ज्यादा बता दिए ईपी वगैरह, और आप लोग को एक पेट भी यूज करना है जिसका ये देखो भाई, सबसे पहले तो ये देख लो भाई, देख लिया गाइस 200 एचपी देख लिया, यहाँ पे देखो 200 एचपी, 200 सील्ड पॉइंट, 200 ईपी। तो इतना ज्यादा ईपी, एचपी और सील्ड पॉइंट लेके खेलोगे जिससे आप लोग को गेम के अंदर तो कोई भी नहीं मार पाएगा, ठीक है। और आप लोग इजी पीजी हर गेम बूया भी कर लोगे, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो गाइस, इतना ज्यादा एचपी लेके खेलोगे और ईपी लेके तो कौन मार पाएगा गाइस। तो जब भी फाइट लो मैं बोलूंगा यही वाले एक्टिव कैरेक्टर स्किल्स ऑन करके फाइट लो। यहाँ पे सामने की तरफ मेरे को एक बंदा दिखा है, चलो इस बंदे को टनकाते हैं और ये बंदे का काम तमाम। तो फाइनली इस बंदे को मार दिया गाइस, और अब तो सारी चीजें बता दी, अब बताने का कोई फायदा भी नहीं है, मतलब कुछ है भी नहीं बताने के लिए। तो चलो यार गाइस मिलते हैं अब अगली वीडियो में, ठीक है। अभी बूया करके क्या ही दिखाऊंगा गाइस, ठीक है, वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा। और वैसे ही जैसे नॉर्मल गाइस गेम बूया होता है वैसे ही गेम बूया होगा। तो चलो गाइस मिलते हैं अपन लोग अगली वीडियो में, तब तक के लिए भाई आप सभी को लव you guys, bye bye.